आस्तीन की डिज़ाइन बनाने के लिए हमने चकोर शेप में कपड़ा लिया, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों चार इंच है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए, ऐसे हम सिलाई चलाते हुए धागे को कट करेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हमें एक छोटा सा कपड़ा लेना है जिसकी लंबाई पाँच इंच, चौड़ाई दो इंच है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है और इसमें हमें इस वाले डिज़ाइन को बीच में ऐसे लगाना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सेम साइज़ का ऐसी हमें ढेर सारी डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। अब हम नौ इंच लंबा एक कागज़ लेंगे। कागज़ के ऊपर हमें सारे डिज़ाइन को एक के बाद एक ऐसे लगाते जाना है और इसके बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें डिज़ाइन के किनारे की साइड में सिलाई चलानी है। तो ये देखिए, दोनों साइड में हमें डिज़ाइन के किनारे की साइड में ऐसे सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद डिज़ाइन के पीछे की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। किनारे की साइड से ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े की cutting करने के बाद अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए दो कपड़े लेने हैं। कपड़े की लंबाई नौ इंच है और इसकी चौड़ाई साढ़े चार इंच है। कपड़े पे हमने इस्त्री की सहायता से ऐसे बाकरम को चिपका लिया है। सेम साइज़ का हमारा दोनों कपड़ा है। इसे ऐसे फोल्ड करके हम इसके किनारे की साइड में यहाँ पर सिलाई चला लेंगे। कपड़े के किनारे की साइड में सिलाई चलाने के बाद अब हमें डिज़ाइन में इसे ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, डिज़ाइन के किनारे की साइड में हम यहाँ पर ऐसे लगाकर इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ ढेर सारा कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। हमें इसे ऐसे फोल्ड करके डिज़ाइन बना लेना है और यहाँ पर लगाना है। एक के बाद एक हम बिल्कुल इसी तरीके से कपड़े को फोल्ड करते हुए सारे डिज़ाइन को एक दूसरे के बगल में ऐसे लगा देंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजीली तैयार कर सकती हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हमें इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। इस डिज़ाइन को आप सूट के बाजू में भी बना सकते हैं और ब्लाउज के बाजू में भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड, हमारी इस साइड की लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें दूसरे साइड में भी डिज़ाइन बना लेनी है।
अब हमें इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए आस्तीन का कपड़ा लेना है। आस्तीन के कपड़े की लंबाई हमारी साढ़े नौ इंच और इसकी चौड़ाई नौ इंच है। सेम साइज़ का हमें डबल कपड़ा लेना है और जो आपका आस्तीन का साइज़ है वो साइज़ नापते हुए हमें ऐसे इसकी आस्तीन की शेप में cutting कर लेनी है। अब आस्तीन के कपड़े को हमें डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए डिज़ाइन के किनारे की साइड में आस्तीन के कपड़े को ऐसे फोल्ड करके लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हमें डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को फोल्ड करके ऐसे लगा लेना है। तो ये देखिए हमने दोनों साइड में आस्तीन के कपड़े को लगा लिया है। अब हमें इसे उल्टा करते हुए यहाँ पे दो इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लगाना है और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। कपड़े को सीधा करते हुए यहाँ से हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। कपड़े को फोल्ड करते समय इस बात का ध्यान रखें कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब हम इसके ऊपर ऐसे लेस लगा देंगे। आप अपने कपड़े के मैचिंग के हिसाब से इसमें लेस का कलर डिसाइड कर सकते हैं। हमने इसमें गोल्डन कलर का लेस लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा लेस को भी। डिज़ाइन में हमें सुई धागा की मदद से ऐसे मोती लगा देना है, जिससे हमारा डिज़ाइन और भी सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो चला है। आपको हमारी डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन के पीछे की साइड से हम कागज़ को ऐसे निकाल लेंगे। Thanks for watching my video.